Hello students, this is Tushar Patel, your physics teacher, and welcome on Sankalp Bharat. So कैसे हैं आप सभी? How you all? कैसी चल रही है आप सभी की प्रिपरेशन? मुझे पता है कि कुछ ही दिन बाकी है आपकी neet की एग्जाम के लिए और इसीलिए आपको कुछ ऐसे छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स पता होने चाहिए जिसके ऊपर ज़्यादा चांसेस है कि आपको neet एग्जाम में हेल्प मिल पाए। ठीक है, इसीलिए आज मैं आप सभी के लिए कॉन्सेप्ट बूस्टर सीरीज में एक शॉर्टकट वाला कॉन्सेप्ट लेके आया हूं जो है चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी से। इसके ऊपर से गारंटीड दो सवाल आते हैं, कई बार तो तीन तीन चार चार पूछ लेता है neet. तो neet इस चैप्टर का दीवाना है, ठीक है, क्योंकि इंजीनियरिंग में जाने वाले बच्चों को तो ये पूछा ही जाता है, लेकिन मेडिकल में जाने वाले बच्चों को भी ये चीजें पता होनी चाहिए। That is why NEET is going to ask you the questions on current electricity. और उसी में काफी बार आप कहीं कहीं छोटे क्वेश्चन में अटक जाते हो, उन क्वेश्चंस को आसान करने के लिए एक कॉन्सेप्ट होता है करंट डिवाइडर रूल और दूसरा होता है वोल्टेज डिवाइडर रूल। उसी को आज मैं कराने वाला हूं। So this is going to be very short session, 10-15 minute में आपको एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट बता दूंगा and we are going to rock it. मजा आ जाएगा। आप देखिए ध्यान से, यहाँ पे कुछ बेसिक्स है जो आपको पता होने चाहिए। अभी कभी भी हमारे पास कनेक्शंस जो होते हैं रजिस्टर के बोलो या फिर ई सेल के बोलो, दोनों के दो ही टाइप के कनेक्शंस पॉसिबल हैं। एक होता है सीरीज कनेक्शन और दूसरा होता है पैरेलल कनेक्शन। तो जब भी हम दो चीजों को, ये क्या हो गया, <laughs> जब भी हम दो चीजों को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, कैसे बेटा, पैरेलल कनेक्शन में करते हैं कनेक्ट, जब भी दो रेजिस्टर्स को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तब उसमें एक ही करंट को दो अलग अलग रास्ते मिल जाते हैं, तो करंट डिवाइड हो जाता है। यानी कि फॉर एग्जांपल हमारे पास ये एक सर्किट हो गया, ये दूसरा रजिस्टर हो गया, एक पहला रजिस्टर दूसरा रजिस्टर मैंने आपको बता दिया। तो अगर करंट यहां से जाएगा तो करंट के पास में कुल मिला के यहां से उसके पास दो रास्ते बनेंगे, तो करंट को अल्टीमेटली डिवाइड होना पड़ेगा। यहां से करंट हो जाएगा I1 और यहां से करंट हो जाएगा I2। जो टोटल करंट था यहां वो I था, तो इस केस में करंट डिवाइड हो गया है ना। जबकि कुछ करंट गया रेजिस्टेंस 1 के पास से, कुछ करंट गया रेजिस्टेंस 2 के पास से। अब आपको ये रेजिस्टेंस सॉल्विंग तो आता ही है, 1 upon R1 plus 1 upon R2 is 1 upon net resistance, या R1 into R2 upon R1 plus R2 is the net resistance, ये सब आपको पता है। लेकिन काफी बार ना आपको चाहिए होता है कि पहले रेजिस्टेंस में से कितना करंट जा रहा है, दूसरे में से कितना जा रहा है, इंडिविजुअली आपको काफी बार ये वैल्यूज पूछी जाती है, तो आपको पता भी होनी चाहिए, ठीक है। इस केस में हमारे पास एक मस्त सा रूल है जिसको बोलते हैं करंट डिवाइडर रूल। बढ़िया सा रूल है।
सिमिलर वे में हमारे पास कभी कभी सीरीज कनेक्शन भी तो होता है ना छोटे, तो सीरीज कनेक्शन जो होता है उसमें हम रेजिस्टर्स को ऐसे लगाते हैं कि करंट वही आगे जाए और दूसरे रेजिस्टर में से फ्लो कर जाए। तो पहला जो रेजिस्टर है उसमें से जो करंट जाएगा सेम ही करंट दूसरे रेजिस्टर में से फ्लो करेगा, यानी कि current is going to be the same across all the resistors connected in series. लेकिन जो इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप है ना वो अलग होता है, दोनों के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप अलग होता है। अगर मैं बोलूं कि दोनों में टोटल वोल्टेज V है, इन दोनों के अक्रॉस टोटल जो वोल्टेज है अगर वो V है तो उसमें से कुछ V1 पहले में जाएगा, कुछ V2 दूसरे में जाएगा। समझ गए कि नहीं? तो इसमें कितना वोल्टेज फर्स्ट के पास गया, कितना वोल्टेज सेकंड के पास गया, काफी बार हमें पता होना चाहिए। या कई बार ना क्वेश्चन ही ऐसे आते हैं, find out the current through this resistor, find out the current through this branch. ऐसे केसेस में KVL लगाना ना कई बार सही ऑप्शन नहीं होता है। I will show you with an example, PYQ का ही एग्जांपल लूंगा, उससे बताऊंगा, ठीक है। लेकिन I hope आपको समझा कि हम जो अभी पढ़ रहे हैं वो अप्लाई कहाँ करना है। सीरीज कनेक्शन में आपको कोई भी रेजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज चाहिए, आप इसको यूज कर सकते हो। पैरेलल कनेक्शन में आपको कोई भी रेजिस्टर के अक्रॉस करंट चाहिए, आप वहां के लिए यूज कर सकते हो। तो उसके लिए होता है करंट डिवाइडर रूल और दूसरा होता है वोल्टेज डिवाइडर रूल। समझ में आ गया? चलिए मैं पहले आपको करंट डिवाइडर रूल बताता हूं। Right now we are not going into the derivation, उसके लिए बहुत सिंपल सा लॉजिक लास्ट में बता दूंगा, लेकिन सबसे पहले काम की बात करते हैं, फॉर्मूला बता देता हूं, ठीक है। अगर आपको फर्स्ट रेजिस्टर के अक्रॉस से करंट चाहिए, current across first resistor will be some fraction of total current. Total current है ना, टोटल करंट का ही तो कुछ हिस्सा होगा, आई में से ही तो I1 बना है, नहीं बना है क्या? आई में से ही I1 बना है, इसलिए आई को कुछ फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ये फ्रैक्शन टाइम्स करंट होता है, यानी कि टोटल करंट से छोटा होता है ये फर्स्ट का करंट। समझ में आ गया कि नहीं? अब वो रेशियो क्या होता है, वो फ्रैक्शन क्या होता है? सो आपको जिसके भी अक्रॉस करंट चाहिए, फर्स्ट के अक्रॉस चाहिए, तो सामने वाले रेजिस्टेंस को लेने का अपॉन टोटल रेजिस्टेंस को ले लेने का। Simple as that. As simple as that, guys. It is easy, right? Come on, एक और फॉर्मूला बनाने में मदद करो। Current across second resistor will be some part of the total current. ये फ्रैक्शन जो होगा उसी का कुछ मल्टीप्लिकेशन, आई का मल्टीप्लिकेशन ये फ्रैक्शन होगा और वही हमारा आंसर होगा, है कि नहीं? तो इसीलिए हमारा काम है इस फ्रैक्शन को निकालना। ये फ्रैक्शन क्या होगा? तो जो रेजिस्टर के अक्रॉस आपको करंट चाहिए उसके सामने कौन सा रेजिस्टर है उसकी वैल्यू अपॉन टोटल रेजिस्टेंस की value. Simple as that. This is the current divider rule. आपको पता क्या होना चाहिए? टोटल करंट, और सामने वाले रेजिस्टेंस, और मतलब रेजिस्टेंस की वैल्यू तो पता होती है, बट टोटल करंट पता होना चाहिए, ठीक है। I hope आपको समझा, ठीक है। Now will go for the next one. ये हो गया CDR, क्या बोलते हैं? CDR, याद रखना है छोटे, काम आएगा बहुत। Voltage divider rule, let's go for the voltage divider rule now. Voltage divider rule क्या होता है? वोल्टेज जो है सीरीज कनेक्शन में डिवाइड हो जाता है। Every resistance uses the energy, remaining energy आगे भेजता है, यही कंसेप्ट होता है वोल्टेज डिवाइड का। तो आपको अगर कोई बोले फर्स्ट रेजिस्टर के अक्रॉस कितना वोल्टेज है, तो फर्स्ट रेजिस्टर का voltage will be equal to some fraction of total voltage. ये टोटल का ही तो कुछ हिस्सा है ना V1, तो बस यहाँ एक फ्रैक्शन चाहिए। अब वोल्टेज डिवाइडर रूल में जिस रेजिस्टर के अक्रॉस आपको वोल्टेज चाहिए ना, उसी रेजिस्टेंस की वैल्यू डिवाइडेड बाय सबकी value, as simple as that, खत्म बात, समझा। एक और मुझे लिखने में हेल्प कर जरा जल्दी जल्दी जल्दी। सेकेंड रेजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल मुझे चाहिए, तो वो बताना है टोटल वोल्टेज का ही कुछ हिस्सा होगा और वो कितना होगा, तो उस रेजिस्टर की value divided by total resistance की वैल्यू R1 plus R2। Clear है? क्लियर है हाँ कि ना? This is the way you will write it. याद रहेगा कि नहीं? मैं यहाँ पे ना इसे सफेद पेन से बता देता हूं आपको, ठीक है। This ratio should not be forgotten, ये याद रखने वाली चीजें हैं बच्चों, इसको बोलते हैं वोल्टेज डिवाइडर रूल। अगर आपको देखो ये सब नहीं याद करना है, you can go with the conventional method. इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपको करंट चाहिए, इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस आप वोल्टेज पता कर लो, वो V is equal to I1 R1 कर दो। R1 की वैल्यू आपको पता, R1 की वैल्यू तो आपको पता ही होगी, I1 की वैल्यू आपको निकालनी है, तो टोटल वोल्टेज की वैल्यू उसके अक्रॉस निकाल लो तो भी आंसर आएगा। इसके लिए भी V is equal to I2 R2 कर दो, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज रिमेन सेम ना, तो V is equal to I2 R2, तो I2 की वैल्यू आपको निकालनी है, R2 की वैल्यू पता है, V की वैल्यू पता है। इसी तरह से यहाँ पे भी V is equal to IR करो, आपको इसके अक्रॉस करंट पता होना चाहिए, इसके अक्रॉस रेजिस्टेंस पता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो V1 मिल जाएगा। ये करंट आपको पता है कितना जा रहा है, I into R2 कर दो तो V2 मिल जाएगा। लेकिन sometimes you do not know the current कितना जा रहा है, तो और भी फिर भी वोल्टेज चाहिए, करंट नहीं पता फिर भी वोल्टेज निकालने का तरीका यही है। समझ में आ गया कैसे बाय डिफॉल्ट निकाल सकते हो, वो भी मैंने बताया। लेकिन अगर आपको वो वोल्टेजेस यहाँ नहीं पता, यहाँ करंट नहीं पता, तो आप कब निकाल सकते हो वो भी मैंने बताया। I hope आपको समझा, आप देख लीजिए, ठीक है। अब मैं आप सभी को इसके ऊपर एक क्वेश्चन भी बता सकता हूँ कि कैसे इसको अप्लाई किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ से हमारे पास करंट जा रहा है 5 एम्पियर, ठीक है। यहाँ एक रेजिस्टर है हमारे पास में, ठीक है, मैं आपको बता देता हूं, यहाँ एक रेजिस्टर है जिसकी वैल्यू है let's say ये है 6, ये है 4, 6 ओहम 4 ओहम। आपको मैंने बोला कि बता दोस्त इस रेजिस्टर के अक्रॉस, पहले के अक्रॉस जो करंट जा रहा है I1, उसकी वैल्यू बता। तो आप मुझे बोलोगे सर टोटल कर I1 will be total current का कुछ हिस्सा होगा। हाँ होगा, तो हमें उसका फॉर्मूला बनाना है जिसके अक्रॉस रेजिस्टेंस के अक्रॉस करंट चाहिए उसके सामने वाला रेजिस्टेंस 4 अपॉन टोटल रेजिस्टेंस 6 प्लस 4। तो ये आप करोगे 4 अपॉन 6 प्लस 4 is 10 और यहाँ टोटल करंट की वैल्यू 5। तो ये आपने कर दिया, answer will be there in front of you guys, come on. ये 10 और ये 5 कटा नीचे आ गया 2, 4 अपॉन 2, तो I1 में से करंट हो गया 2 एम्पियर्स। तो यानी कि 5 का 2 एम्पियर इधर जाएगा तो 3 एम्पियर इधर जाएगा ना। अरे जिधर कम रेजिस्टेंस उधर ज्यादा करंट, जिधर ज्यादा रेजिस्टेंस उधर कम करंट, यही तो लॉजिक होता है। Resistance is opposition to the current. यहां ज्यादा रेजिस्टेंस है 2 एम्पियर ही गया, यहां कम रेजिस्टेंस है 3 एम्पियर गया। आप एक चीज ऑब्जर्व करें, ये जो मैं बता रहा हूं ना ये सिर्फ परसेंटेज के हिसाब से भी आप सोच के निकाल सकते हो। 6 और 4 उसी रेशियो में करंट डिवाइड हो गया 5 का उल्टा में, समझ में आ गया। 6:4 कर दो, जो भी आंसर था उसको उल्टे में डाल दो, 3:2। 5 को टोटली 3:2 में डिवाइड कर दिया, 6 प्लस 4 10, 6:4 is 10 ना। यहां पे 5 को भी उसी हिसाब से तोड़ दो लेकिन उल्टा, कम वाला हिस्सा आएगा आगे, ठीक है, सॉरी हाँ कम वाला हिस्सा आएगा आगे और ज्यादा वाला हिस्सा आएगा पीछे। 3 प्लस 2 is also 5। और ये देखो फ्रैक्शन वाइज रेशियो तो सेम ही है, आप मल्टीप्लाई बाई 2 कर दोगे तो भी वो आ जाएगा, समझा। तो इजी नंबर था इसलिए आपको समझाना आसान पड़ा। अच्छा एक डायरेक्ट चार्ट, डायरेक्ट आंसर, दोनों की वैल्यू सेम है, इक्वल करंट डिवाइड होगा दोनों। यहाँ पे भी VDR में भी ऐसा ही होता है। अभी मैं आपको यहाँ VDR का एक एग्जांपल देता हूँ। ये है हमारे पास resistance 1, here is the resistance 2, ये दोनों रेजिस्टेंसेस हो गए। Now let's say कि यहाँ से करंट I जा रहा है, करंट I की वैल्यू हमें पता नहीं है। Voltage across first resistor V1, voltage across second resistor V2, total voltage across both of them हम ऐसे दे देते हैं। यहाँ पे ना एक सर्किट को कंप्लीट कर देते हैं। हमने इसको दिया इस तरह से, ये है 10 वोल्ट, ठीक है, 10 वोल्ट है, इसकी वैल्यू है 4, इसकी वैल्यू है 6। ओहम ओहम है ना, ओहम में ही होता है ना हमेशा। तो आपको मुझे बोलना है कि फर्स्ट वोल्टेज के फर्स्ट के अक्रॉस कितना वोल्टेज होगा, तो फर्स्ट के अक्रॉस कितना वोल्टेज होगा will be some fraction of the total voltage. यहाँ पे फ्रैक्शन में वैल्यू क्या आएगी, कम ऑन एवरीवन, जो खुद का रेजिस्टेंस है वो 4 अपॉन टोटल रेजिस्टेंस 4 प्लस 6, तो यहाँ पे आ गया 4 अपॉन 4 प्लस 6 is 10 into total voltage is 10, 10 से 10 गया तो V1 की वैल्यू आ गई 4 वोल्ट, यानी कि 10 का 4 वोल्ट यहां जाएगा 4 वोल्ट यहां गया और 6 वोल्ट ऑब्वियसली 4 यहां गया, 10 में से 4 गया तो 6 बचा, 6 यहां गया। आप देखो ना, 6 प्लस 4 10, the resistance भी 10 ही था, वोल्टेज भी 10 ही था, तो उसी को इक्वली डिवाइड होना था ना रेजिस्टेंस के हिसाब से। जिधर ज्यादा रेजिस्टेंस उधर ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस, क्योंकि वो ज्यादा एनर्जी डिमांड करता है। जिधर कम रेजिस्टेंस उधर कम पोटेंशियल डिफरेंस, वो भी इस फ्रैक्शन में ही डिवाइड होता है। अगर आप ये रेशियो का चीज समझ चुके हो ना, तो अगली बार आपको इसके अलावा डायरेक्ट आंसर्स भी आना चालू हो जाएंगे। समझ में आ गया? I hope आपको समझा। Now let's solve one of the PYQ। ये क्वेश्चन था, इसमें ना आपको पूछा है कि बताओ ये सर्किट है जिसमें यहाँ 10 वोल्ट का एक सेल है, उसके बाद यहाँ एक रेजिस्टर है जो 10 ओहम का है, उसके बाद हमें यहाँ पे एक ऐसा सर्किट दिया है जिसमें यहाँ 30 ओहम का रेजिस्टर है, यहाँ दिया है 20 ओहम का रेजिस्टर, 20 ओहम, इसके अक्रॉस हमें करंट I की वैल्यू चाहिए। सर्किट को कंप्लीट किया है यहाँ 3 ओहम लगा के, ठीक है। आपको सबसे पहले दिमाग में आएगा सर इधर सी इधर केवीएल लगाओ, इधर केवीएल लगाओ, जो भी आंसर होगा आई का निकल जाएगा, लेकिन I guarantee you उससे आंसर आपका डिफिकल्ट हो जाएगा। इसीलिए इस सर्किट को पहले आपको यहां पे करंट चाहिए ना, उसके पहले क्या करो, टोटल करंट निकालने की कोशिश करो, क्योंकि जो भी टोटल करंट होगा उसी का कुछ हिस्सा यहां जाएगा, कुछ हिस्सा यहां जाएगा, मतलब फिर तो ये दोनों पैरेलल में है ना। इसीलिए मैं क्या करूंगा, पहला step one total current I find करने की ट्राई करूंगा। टोटल करंट I find करने के लिए सर्किट को सिंप्लीफाई करो। ये है हमारे पास 10 वोल्ट, उसके बाद ये आ गया 10 एम्पियर, सॉरी 10 ओहम आ गया। ये 20 और 30 को सॉल्व करोगे तो आपको यहाँ पे ये 20 और ये जो 30 है बेटा, ये 20 ओहम, और यहाँ पे आप देखोगे तो ये 30 ओहम, ये दोनों पैरेलल कनेक्शन, समझ में आ गया। तो पैरेलल के लिए इनका नेट रेजिस्टेंस निकालना बहुत जरूरी है। नेट रेजिस्टेंस कैसे निकालोगे, 20 into 30 upon 20 plus 30, this is the simplest way है ना। आप यहाँ पे कर लो तो 20 इंटू 30 600 और 50, 20 प्लस 30 50, 50 ये गया और 5 और जाएगा 12 से, तो 12, समझा कि नहीं। तो 12 ohm is the correct answer. और वैसे ही 20 और 30 दोनों से छोटा आना चाहिए उसका पैरेलल कॉम्बिनेशन का आंसर। तो यहाँ आ गया हमारे पास में एक रेजिस्टेंस 12 ओहम का, जो इन दोनों का कॉम्बिनेशन है बेटा, ठीक है, 12 ओहम, और नीचे एक है 3 ओहम का रेजिस्टर। अब आपके पास में ये 10 वोल्ट टोटल पता है, टोटल करंट बताओ। Total current is total voltage upon total resistance. Total voltage in the entire circuit is 10. Total resistance is 10 series with 12 series with 3. 10 plus 12 plus 3, 12 plus 3 is 15, 15 plus 10 is 25. ये हो गया आपका करंट, टोटल करंट मिल गया। अब आपको ये सर्किट को भूल जाना है, आपको ये टोटल करंट मिल गया। अब सिर्फ इतना देखो, इस कनेक्शन को देखो, सेकेंड पार्ट स्टेप 2। स्टेप 2 में आप देखोगे तो टोटल करंट आ रहा है, एक यहां से जो जा रहा है वो 30 ओहम है, नीचे जो जा रहा है ये वाला वो 20 ओहम है।
ठीक है। तो ये आप मान लो यहाँ टोटल करंट I जा रहा है, टोटल करंट I और आई की वैल्यू ये रही, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये आई जा रहा है, आपको यहां से कितना करंट जा रहा है ना वो पता करना है, I2 पता करना है, नहीं समझे? इसके अक्रॉस कितना करंट जा रहा है वो पता करना है। उस I2 को निकालने के लिए आपको पता है कि it will be total fraction of some current, और ये करंट I कितना है वो भी आपको पता है। लेकिन अभी हम फॉर्मूला बनाते हैं 20, जिसमें से ये कौन सा है बेटा, current divider rule. Current divider rule में सामने वाला रेजिस्टेंस लिया जाता है। देखो R1 में चाहिए, R1 में अक्रॉस करंट चाहिए तो सामने वाला R2 upon R1 plus R2, समझ में आ गया। तो इसी तरह से आपको CDR में सामने वाला रेजिस्टेंस 20 के सामने वाला 30 है, तो 30 अपॉन 20 प्लस 30, 20 प्लस 30 50, समझ में आ गया। ये कर दिया। यहाँ टोटल करंट I की वैल्यू रख दो, टोटल करंट I की वैल्यू है 10 अपॉन 25, तो आपने ये रख दी। सिंप्लीफाई करो, आपका आंसर यूं ही आ जाएगा, ठीक है। करो इसको, 0 0 गया और यहाँ पे 25 और ये सब आपको मिल जाएगा। ये 5 से गया, ये 6 से गया, और आप यहाँ पे ये 5 और 6/25। क्या I2 की वैल्यू यही है, 6/25? Yes, option A is the correct answer. I hope आपको समझा। शायद मुझे जो 3-4 मिनट लगे ये आपको नहीं लगेंगे, क्योंकि आपको ये मुझे एक्सप्लेन करना था, समझ गए। पहले हमने कंबाइन करके टोटल करंट निकाला, टोटल में से फिर एक का ही हिस्सा निकालना था, वो हमने CDR से निकाल लिया। This is how you can simplify the question. इसको गारंटी दे रहा हूं, आप उसको KVL apply करके करो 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 करो, KVL apply करके एक बार अटेम्प्ट करके देखो क्या वो लेंथी मेथड है कि ये लेंथी मेथड आपको गारंटेड समझेगा। Then you will understand the logic behind कि मैं क्यों CDR VDR बता रहा हूं। समझ में आ गया? I hope आपको समझा। So this was the concept, this was the concept of CDR and VDR। अगर आपको अच्छा लगा जरूर लाइक करें इस सेशन को, कमेंट करके बताइए आप कौन से टॉपिक को मुझसे सीखना चाहते हो कंसेप्ट बूस्टर सीरीज में। अब मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए bye, see you and take care, love you all guys.